हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham e classes में। आज की क्लास में हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि है खेलों से संबंधित महत्वपूर्ण कप और ट्रॉफियां। आपके आने वाले जितने भी एग्जाम हैं, चाहे आपके एग्जाम आर्मी जीडी है, क्लर्क है, ट्रेड्समैन है, टेक्निकल है, आज का टॉपिक सभी एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा और यहाँ से हर एक शिफ्ट में आपको एक प्रश्न ज़रूर देखने को मिलता है। सभी प्रश्न यहाँ पर सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट है, तो मैं उम्मीद करूँगा सेशन आपको हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले कल की क्लास में मैंने आपको ये वाला प्रश्न होमवर्क के लिए दिया था, तो लगभग सभी विद्यार्थियों ने इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट दिया है। प्रश्न था, भारत का तीसरा सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय सम्मान कौन सा है? ऑप्शन सी अगर आपने इसका आंसर दिया था पद्म भूषण, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। तो देखिएगा यहाँ पे प्रश्नों की संख्या 35 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ 30 क्वेश्चन राइट करने का। टॉपिक है हमारा खेलों से संबंधित कप और ट्रॉफियां। सभी को अपना टेस्ट कंप्लीट लगाना है और लास्ट में सभी को स्कोर कमेंट करना है कि आपका आज का स्कोर कितना है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपके सामने, बेटन कप किस खेल से संबंधित है? Beighton cup is related to which sport? जल्दी से आंसर दीजिएगा। ऑप्शन है फुटबॉल, क्रिकेट, टेबल टेनिस या फिर हॉकी। बिल्कुल राइट आंसर अगर आपने इस प्रश्न का ऑप्शन डी दिया है हॉकी, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। बेटन कप का संबंध हॉकी से है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने, ड्यूरंड कप किस खेल से संबंधित है? ड्यूरंड कप का संबंध किस खेल से है? राइट आंसर यहाँ पे मैच करेंगे। अगर आपने ऑप्शन ए को दिया है फुटबॉल, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है जी आपके सामने स्क्रीन पर, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? सभी प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं और वही प्रश्न लिए हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते रहे हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। बताइए जी इस प्रश्न का आंसर, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है टेबल टेनिस, बैडमिंटन, बास्केटबॉल या फिर क्रिकेट। आंसर मैच कीजिएगा। अगर आपने ऑप्शन डी को आंसर दिया है क्रिकेट, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। होलकर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन है आपके सामने पोलो, गोल्फ, ब्रिज या फिर टेबल टेनिस। होलकर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? सही जवाब इसका ऑप्शन सी रहेगा, ब्रिज से है। जिन्होंने भी ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर चलते हैं, आपके सामने है स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किस कप का संबंध पोलो खेल से है? ऑप्शन आपके सामने है, अगर आपको समय चाहिए तो सेशन को रोक सकते हैं। ऑप्शन है Radha Mohan cup, Walker cup, Ryder cup या फिर देवधर कप। आंसर बिल्कुल जिन्होंने भी ऑप्शन ए को दिया है राधा मोहन कप, उनका करेक्ट आंसर होगा। राधा मोहन कप का संबंध पोलो खेल से है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके सामने, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके आर्मी में कई बार ये वाला प्रश्न पूछा जा चुका है। रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल, क्रिकेट, टेबल टेनिस या फिर हॉकी। तो ऑप्शन डी अगर आपने आंसर दिया है हॉकी को, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। रंगास्वामी कप का संबंध हॉकी से है। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। डेविस कप किस खेल से संबंधित है? Davis Cup is related to which sport? Tennis, football, badminton, hockey. सही जवाब रहेगा यहाँ पे option A tennis. Davis cup का संबंध टेनिस से है। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। आंसर सभी को मैच करते जाना है, मेरे से पहले आंसर देना है सभी को। निम्नलिखित में से कौन सा कप फुटबॉल से संबंधित है? Which of the following cup is related to football? Option बोलते हैं Amrit Diwan cup, Narang cup, Ramanuj cup या फिर मर्डेका कप। तो आंसर मैच कीजिएगा। ऑप्शन अगर डी को आपने आंसर दिया है मर्डेका कप, आपका आंसर करेक्ट होगा। मर्डेका कप का संबंध फुटबॉल से है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है जी आपके सामने, राइडर कप किस खेल से संबंधित है? Very very important. Ryder Cup is related to which sport? Option है गोल्फ, पोलो, ब्रिज या फिर बैडमिंटन। जल्दी से बताइएगा राइडर कप का संबंध किस खेल से है? तो आंसर मैच करेंगे। अगर आपने इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन ए को दिया है गोल्फ, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। राइडर कप का संबंध गोल्फ से है। क्वेश्चन नंबर दस है जी आपके सामने, फेड कप किस खेल से संबंधित है? Very very important. Tennis, football, badminton, bridge.
फेड कप का संबंध किस खेल से है? यदि आपने इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए को दिया है टेनिस, आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चलते हैं। आपके सामने आगा खां कप और ध्यानचंद ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्वेश्चन को बोलूंगा तो क्वेश्चन जो है ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आंसर मैच करेंगे। I hope इसका सभी ने सही आंसर दिया होगा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, हॉकी से संबंधित है आगा खां कप और ध्यानचंद ट्रॉफी दोनों। क्वेश्चन नंबर बारह, डैश फुटबॉल से संबंधित है। Rovers cup, Irani trophy, Nehru trophy या फिर एजार कप। तो फुटबॉल से संबंधित है कौन सा? रोवर्स कप का संबंध फुटबॉल से है। जिन्होंने भी ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ चलते हैं। आपके सामने है स्क्रीन पर, थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? Thomas Cup is related to which sport? Golf, football, badminton, table tennis. क्या आंसर करोगे? अगर आपने आंसर ऑप्शन सी को दिया है बैडमिंटन, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा इस प्रश्न का। क्वेश्चन नंबर चौदह, तो देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह दो बार टाइप हुआ है। इट मीन्स जो आपके टोटल प्रश्न होंगे वो थर्टी सिक्स होंगे, राइट। तो थर्टी सिक्स में से बताना है आपके कितने राइट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है तो तेरह दोबारा पढ़ लेते हैं। सुदीरमन कप का संबंध किस खेल से है? तो इसका राइट आंसर जिन्होंने भी ऑप्शन ए को दिया है बैडमिंटन, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। बल्कि एक्चुअल में ये क्वेश्चन पंद्रह है, परंतु हम इसको चौदह ही लेकर चलेंगे, नहीं तो कंफ्यूजन ज़्यादा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके सामने, उबेर कप का संबंध किस खेल से है? Uber Cup is related to which sport? Table tennis, golf, bridge, badminton. सही जवाब इसका ऑप्शन डी रहेगा, उबेर कप का संबंध बैडमिंटन से है। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपके सामने स्क्रीन पर, डनहिल कप किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और बोलूंगा थोड़ा सा मीडियम लेवल का प्रश्न है। ऑप्शन बोल देता हूं, पोलो, ब्रिज, गोल्फ या फिर टेबल टेनिस। क्या आंसर करोगे? आंसर मैच करो। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट होगा, डनहिल कप का संबंध गोल्फ से है। ये प्रश्न ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मीडियम लेवल का प्रश्न है।
क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, एजार कप संबंधित है। Super important question, Azar cup is related to polo, golf, bridge या फिर क्रिकेट। क्या आंसर करोगे? ऑप्शन ए को आंसर करना है सभी ने, एजार कप का संबंध पोलो से है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है जी आपके सामने, सुल्तान अजलान शाह कप संबंधित है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में कई बार ये वाला प्रश्न पूछा जा चुका है, तो मुझे नहीं लगता कि ये वाला प्रश्न भी कोई विद्यार्थी गलत करेगा। ऑप्शन है क्रिकेट, बैडमिंटन, गोल्फ या फिर हॉकी। सुल्तान अजलान शाह कप का संबंध किससे है? ऑप्शन आपका डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, हॉकी। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह है आपके सामने स्क्रीन पर, सुब्रतो कप का संबंध किस खेल से है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर देंगे। ऑप्शन बोल देता हूं, फुटबॉल, क्रिकेट, टेबल टेनिस या फिर badminton. Subroto cup is related to which sport? Answer match करेंगे, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, फुटबॉल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपके सामने, संतोष ट्रॉफी संबंधित है। जल्दी से इसका आंसर देंगे, संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? क्रिकेट, बैडमिंटन, टेबल टेनिस या फिर फुटबॉल। संतोष ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से है। ऑप्शन डी मैच करो भाई आंसर अपना, ऑप्शन डी दिया है ना सभी ने। चलिए next is question number twenty, French Open trophy का संबंध किस खेल से है? French Open trophy is related to which sport? Option है cricket, lawn tennis, badminton, football. क्या आंसर करोगे? ऑप्शन बी सभी को आंसर करना है, लॉन टेनिस से संबंधित है। ट्वेंटी वन पर चलते हैं जल्दी से, दिलीप ट्रॉफी व ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? दो दो ट्रॉफियां हैं, ये आपको ध्यान रखना है, दिलीप ट्रॉफी और ईरानी ट्रॉफी। ऑप्शन है हॉकी, फुटबॉल, टेबल टेनिस या फिर क्रिकेट। आंसर दे दो जल्दी से फटाफट से, क्या आंसर करोगे? राइट आंसर मैच करेंगे, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, दिलीप ट्रॉफी और ईरानी ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, नारंग कप का संबंध किस खेल से है? बताओ दी जल्दी से, नारंग कप का संबंध किस खेल से है? Basketball, bridge, polo, badminton.
तो नारंग कप का संबंध बैडमिंटन से है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ चलते हैं, आपके सामने है स्क्रीन पर। नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो देखिएगा दो प्रश्न बनते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। जो नेहरू ट्रॉफी है ये आपका हॉकी से रिलेटेड है, इसका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन नंबर 24 है, नेहरू कप का संबंध किस खेल से है? नेहरू ट्रॉफी अलग है और नेहरू कप अलग है। नेहरू कप का संबंध किस खेल से है अगर पूछेगा तब आपको फुटबॉल आंसर करना है, ऑप्शन ए। क्लियर है? नेहरू ट्रॉफी हॉकी है और नेहरू कप जो है यह फुटबॉल से रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, Indira Gandhi gold cup का संबंध किस खेल से है? आंसर जल्दी से दीजिएगा। ऑप्शन है हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट या फिर badminton. Indira Gandhi gold cup, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर देंगे। प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आंसर मैच करो जी। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा, हॉकी। इंदिरा गांधी गोल्ड कप का संबंध हॉकी से है। क्लियर है सभी को? चलिए क्वेश्चन नंबर है आपके सामने 26, कौन सी ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है? क्वेश्चन जो है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर देंगे। और देखिएगा आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं खेलों से संबंधित कप और ट्रॉफियां, परंतु यहाँ पर जो 36 है वो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही लिए हैं सिर्फ। ओके, तो यहाँ पर देखिएगा विजय हजारे ट्रॉफी और देवधर ट्रॉफी दोनों का संबंध क्रिकेट से है। ऑप्शन आपका सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है सभी को? अगर सेशन पसंद आ रहा है और आपने अभी तक हमारा सेशन लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। प्रश्न सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। और अगर आपका कोई फ्रेंड आर्मी की तैयारी करता है तो उसे हमारा वीडियो ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है कि हमारी क्लासेस आपके लिए हेल्पफुल हैं और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाएंगे। और बहुत ही जल्दी आपकी मैराथन क्लासेस भी आने वाली है। आपको मैराथन क्लासेस का वेट है, मुझे पता है। मैराथन क्लासेस भी बहुत जल्दी आने वाली है। अभी थोड़ा सा व्यस्त हूँ इसलिए मैराथन क्लासेस नहीं ले पा रहा हूँ। आपके एग्जाम से पहले जितनी भी मैराथन क्लासेस हैं वो सभी मैं करवा दूंगा। इसका आंसर दे दो पहले, वेलिंगटन ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? जल्दी से आंसर देंगे, वेलिंगटन ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो देखिएगा यहाँ पर भी आपके दो प्रश्न बनते हैं, वेलिंगटन ट्रॉफी है और एक वेलिंगटन कप है। अगर वेलिंगटन ट्रॉफी बोले तो आपको नौकायान आंसर करना है, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और अगर आपको बोलेगा कि वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? तब आपको क्या आंसर करना है? तब आपको हॉकी आंसर करना है। ऑप्शन आपका डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? मैं उम्मीद करूंगा सभी को इन दोनों क्वेश्चन में डिफरेंस समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 29, हॉपमैन कप का संबंध किस खेल से है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन है फुटबॉल, बैडमिंटन, लॉन टेनिस या फिर टेबल टेनिस। हॉपमैन कप का संबंध किस खेल से है? सही आंसर मैच करो। अगर आप ऑप्शन सी को दे रहे हो लॉन टेनिस, आपका आंसर बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। Hopman Cup is related to lawn tennis sport. Clear है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी है आपके सामने, निम्न में से किस कप का संबंध गोल्फ से है? जल्दी से इस प्रश्न का आंसर देंगे सभी। ऑप्शन है Prince of Wales cup, Walker cup, Ryder cup या फिर उपरोक्त सभी। यहाँ पर कप कर लेना, वॉकर कप, राइडर कप। तो यहाँ पर आपके तीन प्रश्न कंप्लीट होते हैं, Prince of Wales cup, Walker cup और राइडर कप। इन तीनों का संबंध गोल्फ से है, तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल राइट आंसर होगा, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ चलते हैं, आपके सामने है स्क्रीन पर, कोपा कप किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन देखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को इसका आंसर देना है। Kopa Cup is related to which sport? तो क्या आंसर करोगे? ऑप्शन अगर सी को आंसर कर रहे हो फुटबॉल, तो बिल्कुल राइट आंसर दे रहे हो, कोपा कप का संबंध फुटबॉल से है। चलिए थर्टी टू क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एशेज कप का संबंध किस खेल से है? Ashes Cup is related to which sport? Polo, bridge, hockey या फिर क्रिकेट। मैच करो जी आंसर। ऑप्शन डी को अगर आप आंसर दे रहे हो क्रिकेट, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। एशेज कप का संबंध क्रिकेट से है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है आपके सामने, यूरो कप का संबंध किस खेल से है? Hockey, table tennis, football, badminton. Euro Cup is related to which sport? सही जवाब ऑप्शन सी रहेगा आपका फुटबॉल। अगर आपने ऑप्शन सी को आंसर दिया है फुटबॉल, आपका करेक्ट होगा। यूरो कप का संबंध फुटबॉल से है।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपके सामने है, किस कप एवं ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से नहीं है? ऑप्शन देखिएगा, DCM trophy, BC Roy trophy, Ashutosh Mukherjee trophy या फिर सीके नायडू ट्रॉफी। आंसर दे दो जल्दी से, क्या आंसर करोगे? किस कप एवं ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से नहीं है? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, सीके नायडू ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से नहीं है। बाकी DCM trophy, BC Roy trophy और आशुतोष मुखर्जी ट्रॉफी, इनको याद रखिएगा, इन तीनों का संबंध फुटबॉल से है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है आज का लास्ट क्वेश्चन, और ये एक्चुअल में क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है क्योंकि क्वेश्चन नंबर तेरह हमने दो बार डिस्कस किया है, है ना। चलिए कोई बात नहीं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर देंगे, सी के नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? जल्दी से इस प्रश्न का सभी विद्यार्थी को आंसर करना है, क्या आंसर होगा? ऑप्शन है table tennis, hockey, badminton, cricket. C K Naidu trophy is related to which sport? Answer option D correct answer होगा क्रिकेट। अगर आपने ऑप्शन डी को आंसर दिया है क्रिकेट, आपका आंसर यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्लियर? तो दोस्तों ये था आज का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, खेलों से संबंधित महत्वपूर्ण कप और ट्रॉफियां। मैं उम्मीद करूंगा अगर आपके एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन बने तो हमारे इस सेशन से बाहर ना जाए। सभी प्रश्न यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड डिस्कस कर लिए हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। और मैराथन क्लासेस जो है आपकी बहुत जल्दी आएंगी, सौ क्वेश्चन मैथ के, पाँच सौ क्वेश्चन साइंस के। थोड़ा सा समय दीजिएगा, आपके एग्जाम से काफ़ी दिन पहले हम सब कुछ डिस्कस कर लेंगे। तो बताइएगा इन 36 क्वेश्चन में आपका स्कोर कितना है आज का। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको पसंद आया होगा। अपना स्कोर सभी को कमेंट करना है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।